Hello friends, let's crack SSC and railway exams में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो से हम स्टार्ट कर रहे हैं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलनों को। तो सभी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलनों को और उनकी प्रमुख घटनाओं को एक दूसरे से रिलेट करके ठीक से समझते हुए चलेंगे। तो दोस्तों, आपको पता है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलनों में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो रहा है वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का रहा है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह में हुई थी। तो अठारह से उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमें हिस्ट्री का एक इंपॉर्टेंट पार्ट कंप्लीट करना है। तो इस वीडियो में हम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को ही देखने वाले हैं। उसके बाद में हम इसी सीरीज में बाकी के राष्ट्रीय आंदोलनों को कंप्लीट करेंगे उन्नीस सौ सैंतालीस तक। ठीक है, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना है। लास्ट में हम एक छोटा सा टेस्ट भी लगाएंगे जिससे कि आपको अंदाजा हो जाएगा भारतीय राष्ट्रीय आंदोलनों में से किस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। और यहाँ पर दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ऐप पर जाकर एसएससी इनग्रेव नाम से चैनल को सर्च कर सकते हैं और वहाँ से आप चैनल को ज्वाइन करके हमारे यूट्यूब की वीडियो का लिंक प्राप्त कर सकते हैं और जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ या मटेरियल होगा वो आपको Telegram Channel पर मिल जाएगा। Telegram Channel को ज्वाइन करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी जा सकते हैं, वहाँ पर भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं Unacademy से जुड़ने के। यहाँ पर देखिए, डेली live class आपको मिलेगी, डेली live class आपको मिलेगी, लाइव टेस्ट जिसके द्वारा आप अपनी परफॉर्मेंस को एनालिसिस कर सकते हैं कि आपकी किस प्रकार की तैयारी हो चुकी है, उसका एनालिसिस कर सकते हैं। जिस भी exam की आप तैयारी कर रहे हैं उसका कंप्लीट कोर्स एक कोर्स से आपको मिल जाएगा उसी exam के सिलेबस के हिसाब से। ठीक है, और दोस्तों ऐसा नहीं है कि जिस exam की आप तैयारी कर रहे हैं उस कोर्स से रिलेटेड केवल एक दो teacher की वीडियो आप देख सकते हैं। उस कोर्स से रिलेटेड जितने भी teacher Unacademy से जुड़े हुए होंगे सभी की वीडियो आप एक एक कर देख सकते हैं। मान लीजिए कि मैथ का कोई टॉपिक है मैथ का, और वो टॉपिक आपके एक teacher से समझ में नहीं आया तो दूसरे teacher से देख सकते हैं। जितने भी टॉप एजुकेटर हैं, जितने भी टॉप एजुकेटर Unacademy से जुड़े हुए हैं सभी की वीडियो आप देख सकते हैं। ठीक है, और Unlimited Access के साथ अगर आपने Unacademy Learning App अभी तक डाउनलोड नहीं की है तो उसको डाउनलोड कर लीजिए और जिस भी कोर्स को आप खरीदना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करके खरीद सकते हैं। जैसे कि एसएससी का कोर्स यदि आपको खरीदना है तो इसके लिए बारह मंथ की फ़ीस है छः हज़ार रुपये। लेकिन इसमें अगर आप मेरा S H A M code use करते हैं, S H A M code use करते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो उसके बाद आपकी फ़ीस हो जाएगी पाँच हज़ार चार सौ रुपये। ठीक है, और यदि आपका टारगेट लंबा है, दो साल के लिए अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, मतलब चौबीस मंथ के लिए, तो उसके लिए आपको फ़ीस पड़ेगी सात हज़ार दो सौ रुपये। इसमें भी आप मेरा कोड यूज करके, S H A M code use करके आपके लिए फ़ीस कम हो जाएगी, टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके बाद आपकी फ़ीस पड़ेगी छः हज़ार चार सौ अस्सी रुपये, मात्र दो सौ सत्तर रुपये पर मंथ के हिसाब से आपकी फ़ीस पड़ जाएगी दो साल के लिए। ठीक है, तो इस प्रकार से आप Unacademy पर कोर्स खरीद सकते हैं। चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलनों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को इस वीडियो में हमें पढ़ना है।
तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह में हुई थी। इसके बारे में जो भी कॉमन फैक्ट्स हैं, जो भी कॉमन बातें हैं, वो आपको पता ही होगा। जैसे कि स्थापना हो गई, संस्थापक इसके हो गए ए ओ ह्यूम, सभी को पता होगा, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। और पहला अधिवेशन अठारह में हुआ था, ये भी सभी को पता होगा। मुंबई के ग्वालियर टैंक में स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में हुआ था पहला अधिवेशन इसका। पहले अधिवेशन में सदस्य कितने थे? बहत्तर सदस्य शामिल हुए थे पहले अधिवेशन में। और उस समय, जिस समय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, उस समय वायसराय था लॉर्ड डफरिन, ये भी आपको याद रखना है। उस उस समय वायसराय कौन था? Lord Dufferin. लॉर्ड डफरिन के समय में ही कांग्रेस की स्थापना हुई थी। तो ये सभी कौन फैक्ट्स आपको याद होंगे। आगे चलते हैं। देखिए, पहले हमें पहले के चार अधिवेशन याद करने हैं। पहले के चार अधिवेशनों के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो इसके हम अध्यक्ष और इसके स्थान याद करेंगे इस ट्रिक से। इन चार अधिवेशनों के बारे में काफ़ी बार exam में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो पहला अधिवेशन अठारह में हुआ था, इसके अध्यक्ष थे बनर्जी, मतलब व्योमेश चंद्र बनर्जी। इसको हम कैसे याद करेंगे? आपके लिए एक ये ट्रिक है, ये वर्ड आपको याद रखना है, बंटू, ठीक है। बी ए से आप हम याद कर लेंगे बनर्जी को, व्योमेश चंद्र बनर्जी को। उसके बाद दूसरा अधिवेशन हुआ था अठारह सौ छियासी में, जिसमें दादा भाई नौरोजी अध्यक्ष थे। तो नौरोजी में एन से हम याद कर लेंगे नौरोजी, ठीक है। बंटू में एन से हम याद कर लेंगे नौरोजी। तो दूसरे अधिवेशन के अध्यक्ष हो गए नौरोजी, दादा भाई नौरोजी। आप देखिए वन टू में इस टी से हम याद करेंगे तैयब जी, मतलब बदरुद्दीन तैयब जी। अठारह सौ सतासी में तीसरा अधिवेशन हुआ था, इसमें अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। इसके बाद वन टू में हम यू से याद करेंगे जॉर्ज यूले। जॉर्ज यूले चौथे अधिवेशन में अध्यक्ष थे अठारह सौ अट्ठासी में। पहले यूरोपीय अध्यक्ष थे जॉर्ज यूले। ये exam में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, पहले यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूले। इस यू से हम याद कर रहे थे यूले को, मतलब जॉर्ज यूले को। और दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात और है कि पहले मुस्लिम अध्यक्ष कांग्रेस के थे बदरुद्दीन तैयब जी, जो तीसरे अधिवेशन में अध्यक्ष थे। बदरुद्दीन तैयब जी पहले मुस्लिम अध्यक्ष भी थे, तो ये भी आपको याद रखना है। तो ये पहले चार अध्यक्ष आपको याद हो गए। अब हम याद करते हैं कि ये अधिवेशन कहाँ कहाँ हुए थे जिनके ये अध्यक्ष थे। तो देखिए दोस्तों, आप बचपन से ही सुनते आ रहे होंगे इन चार नगरों का नाम। ये चार फेमस नगर हैं भारत के, इन चार नगरों का नाम आप इसी क्रम में बचपन से सुनते आ रहे होंगे। बम्बई, कलकत्ता, मद्रास, इलाहाबाद। इसी क्रम में इन शहरों के नाम आप सुनते आ रहे होंगे। और यदि आप अभी भी इन, इन शहरों के नाम चार पांच बार बोलोगे, बम्बई, कलकत्ता, मद्रास, इलाहाबाद, इसी क्रम में, तो वैसे ही रट जाएगा आपको ये बम्बई, कलकत्ता, मद्रास, इलाहाबाद। तो ये पहले चार अधिवेशन जहाँ हुए वो स्थान है, ठीक है। पहला अधिवेशन हुआ था बम्बई में, दूसरा हुआ था कलकत्ता में, तीसरा मद्रास में और चौथा इलाहाबाद में। अभी हम वीडियो के लास्ट में टेस्ट लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कितने फैक्ट्स आपको याद हुए, ठीक है। आगे देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
कांग्रेस की प्रथम महिलाएँ। कांग्रेस की प्रथम महिलाओं से रिलेटेड क्वेश्चन भी exams में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, आपको पता भी होगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं, देखिए कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। बहुत बार सुना हुआ आपने, एनी बेसेंट कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, जो बनी थी 1917 में। यदि हम 1917 में 8 ऐड कर दें, 8 अगर जोड़ दें हम, तो ये बन जाता है 1925। तो 1925 में अध्यक्ष थी सरोजिनी नायडू, ये थी भारतीय, और एनी बेसेंट थी आयरिश। ठीक है, तो भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजिनी नायडू। तो ये भी क्वेश्चन exams में पूछ लेते हैं कि कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी, तो वो थी सरोजिनी नायडू, जो कि 1925 में बनी थी। अभी अधिवेशन कहाँ कहाँ हुए इनको भी हम देखेंगे। इसके बाद हम दोबारा अगर हम 8 जोड़ देते हैं तो ये हो जाता है 1933। 1933 के अधिवेशन में अध्यक्ष थी नेलनी सेन गुप्ता या नेली सेन गुप्ता, कुछ भी लिखा हुआ आ सकता है exam में। तो नेली सेन गुप्ता ब्रिटिश महिला थी, 1933 में ये कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी। तो आपको क्या करना है, बस 1917 में 8 जोड़ना है, फिर इसमें 1925 में दोबारा 8 जोड़ देना है। तो 1917, 1925, 1933, इसी क्रम से ये डेट आपको याद हो जाएगी। पहली अध्यक्ष थी, पहली महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी सरोजिनी नायडू और पहली ब्रिटिश महिला अध्यक्ष थी नेली सेन गुप्ता। अब ये अधिवेशन कहाँ कहाँ हुए? कलकत्ता, कानपुर, कलकत्ता। इनको आप याद करने के लिए कलकत्ता, कानपुर, कलकत्ता को आपको ऐसे पढ़ना है, कल का कलकत्ता, ठीक है, कल का कलकत्ता, कलकत्ता, कानपुर, कलकत्ता। तो ये भी एक क्वेश्चन exams में पूछ लिया जाता है कि जिस साल सरोजिनी नायडू कांग्रेस की अध्यक्ष थी वो अधिवेशन कहाँ हुआ था, तो वो हुआ था कानपुर में। ऐसे क्वेश्चन exams में पूछे जाते हैं। तो अभी आपको याद हो गए होंगे, मैं उम्मीद करता हूँ। आगे देखते हैं। देखिए कुछ नोट मैंने लिखा है यहाँ पर। सुरेंद्रनाथ बनर्जी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी पहले अधिवेशन में शामिल नहीं हुए थे क्योंकि इसी समय इंडियन एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस का दूसरा अखिल भारतीय सम्मेलन आयोजित होना था। तो इंडियन एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस का दूसरा अखिल भारतीय सम्मेलन हो रहा था उसी समय, तो वो वहाँ पर बिजी थे और सुरेंद्र, सुरेंद्रनाथ बनर्जी इस वजह से पहले अधिवेशन में कांग्रेस के शामिल नहीं हुए थे। तो ये क्वेश्चन exams में पूछ लिया जाता है कि पहले अधिवेशन में निम्न में से कौन शामिल नहीं थे, तो वो कौन थे? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। लेकिन इंडियन एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस का 1886 में अगले साल ही कांग्रेस में विलय हो गया था। ठीक है, अब इसके बाद सर सैयद अहमद खां कांग्रेस से कभी भी संबद्ध नहीं रहे, कांग्रेस में कभी भी शामिल नहीं रहे सर सैयद अहमद खां, इनका नाम भी आपको याद रखना है। अब देखिए बाकी के बचे हुए कुछ प्रमुख अधिवेशन हैं, उनको भी हम एक ट्रिक से याद करेंगे। ये सारे अधिवेशनों के बारे में मैंने थोड़ा बहुत डिटेल में भी लिख रखा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो पहले ये अधिवेशन हम याद कर लेते हैं कि अधिवेशन कहाँ हुए और इनके अध्यक्ष कौन थे। ये ट्रिक से हम याद कर लेते हैं। पहले ट्रिक मैंने यहाँ लिख रखी है लास्ट में ये।
ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक लाइन याद करनी है। इस लाइन से, ये लाइन बहुत ज़्यादा यूजफुल है, इस लाइन से आपको सारे अधिवेशन याद हो जाएंगे, सारे प्रमुख अधिवेशन जिनसे exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, इन्हीं अधिवेशनों से अधिकतर exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप देख सकते हैं लास्ट में हम टेस्ट लगाएंगे तो। तो यहाँ पर पहले लेटर से हमें हम देखेंगे कि अधिवेशन कहाँ हुआ और दूसरे लेटर से हम देखेंगे कि उसमें अध्यक्ष कौन थे। लाइन है बगो कदा सूरा लमबेगा लाज। ये लाइन किसी भी तरह से एक बार आपको याद करनी है, बस चार पांच बार जब बोलोगे तो वैसे ही ये लाइन आपको याद हो जाएगी। बगो कदा सूरा लमबेगा लाज। ठीक है, अब इसमें बगो में हम बात से याद करेंगे बनारस, तो बनारस अधिवेशन हो गया, ये हुआ था उन्नीस सौ पाँच में, ये भी याद रखना है उन्नीस सौ पाँच में हुआ था ये। तो बात से बनारस अधिवेशन, गो से गोपाल कृष्ण गोखले, ये पूछ लेते हैं कभी कभी। इसके बाद कदा में हम कहाँ से याद करेंगे, कलकत्ता अधिवेशन। तो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ छह में, इसके बाद ही हुआ था कलकत्ता अधिवेशन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी अध्यक्ष थे, दा से दादा भाई नौरोजी। ठीक है, इस प्रकार आप आसानी से याद कर सकते हैं। अब बगो कदा सूरा, सूरा में हम सू से याद करेंगे सूरत अधिवेशन, ये हुआ था उन्नीस सौ सात में, जिसमें कि कांग्रेस का दो भागों में विभाजन हो गया था, नरमपंथी और गर्मपंथी में, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। तो इसमें सूरा में रा से हम याद करेंगे रास बिहारी घोष। तो बगो कदा सूरा लम बेगा लाज में हम अब लम से देखते हैं, इसमें हम ला से याद कर लेंगे लखनऊ अधिवेशन, जो कि हुआ था उन्नीस सौ सोलह में, काफ़ी ऐतिहासिक अधिवेशन रहा है ये उन्नीस सौ सोलह में। इसके बारे में हम अभी डिटेल में देखेंगे तो पता चल जाएगा आपको कि क्यों इंपॉर्टेंट है ये। तो ला से हम याद करेंगे लखनऊ अधिवेशन, माँ से याद हो जाएगा हमें मजूमदार, मतलब अंबिका चरण मजूमदार इस अधिवेशन में अध्यक्ष थे, लखनऊ अधिवेशन में जो उन्नीस सौ सोलह में हुआ था, इसमें अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार। अब इसके बाद बेगा में हम बा से बे से याद करेंगे बेलगांव। तो बेलगांव अधिवेशन में अध्यक्ष थे गांधी, और यह अधिवेशन हुआ कब था, उन्नीस सौ चौबीस में। देखिए अभी हमने प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी ये देखा था, सरोजिनी नायडू थी, वो अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ पच्चीस में, ठीक है, कानपुर में हुआ था। इनके जस्ट बाद में सरोजिनी नायडू, अगले साल सरोजिनी सरोजिनी नायडू अध्यक्ष बनी थी कांग्रेस की, तो वो उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ था। तो बेलगांव अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ चौबीस में, जिसमें कि गांधी जी अध्यक्ष बने थे, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है, पूछ लेते हैं exam में कि गांधी जी किस अधिवेशन में अध्यक्ष बने थे, तो वो था बेलगांव अधिवेशन उन्नीस सौ चौबीस। इसके बाद लाज में हम ला से याद करेंगे लाहौर अधिवेशन, तो ये लाहौर में हुआ था, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। ये भी काफ़ी ऐतिहासिक अधिवेशन है, अभी हम पता चल जाएगा क्यों इंपॉर्टेंट है ये। जा से हम याद करेंगे जे एल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो लाहौर अधिवेशन जो उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, सॉरी उनतीस में, तो इसमें अध्यक्ष थे जे एल नेहरू। अब हम इनको डिटेल में देख लेते हैं।
यहाँ पर देखिए, अभी मैंने देखा था, अभी मैंने आपको बताया था कि बगों में बा से हम याद करेंगे बनारस अधिवेशन, जो कि 1925 पाँच में हुआ था, सॉरी, तो 1905 में बनारस अधिवेशन हुआ था। बगो, बा से बनारस अधिवेशन, गो से गोपाल कृष्ण गोखले। उस ट्रिक का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और 1906 में हुआ था कलकत्ता अधिवेशन, इसमें अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी। और 1907 में हुआ था सूरत अधिवेशन, इसमें थे अध्यक्ष रास बिहारी घोष। तो सूरत अधिवेशन क्यों इंपॉर्टेंट है? तो कांग्रेस इसमें गर्मपंथी और नरमपंथी दो भागों में विभाजित हो गई थी, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है सूरत अधिवेशन, जिसमें अध्यक्ष थे रास बिहारी घोष। आगे देखते हैं, अब यहाँ पर देखिए 1916 का लखनऊ अधिवेशन। तो 1916 का लखनऊ अधिवेशन मैंने बताया था, बहुत ज़्यादा ऐतिहासिक अधिवेशन है ये। क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये हम आगे देखेंगे। तो 1916 के लखनऊ अधिवेशन में अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार। ये हमने याद कैसे किया था? बगो कोदा सूरा लम बेगा लाज, लम बेगा लाज, इसमें हम ला से याद कर रहे थे लखनऊ और माँ से याद कर रहे थे मजूमदार, अंबिका चरण मजूमदार। ठीक है, अब ये क्यों इंपॉर्टेंट था ये वाला अधिवेशन, ये हम देखेंगे। देखिए अभी हमने मैंने बताया था आपको 1907 में कांग्रेस दो भागों में विभाजित हो गई थी, नरमपंथी और गर्मपंथी। तो 1907 में हुई थी विभाजित। अब ये 1916 में आके दोबारा आपस में मिल गई थी। किनके प्रयासों से? एनी बेसेंट और तिलक के प्रयासों से। ठीक है, इसमें एनी बेसेंट और तिलक की भूमिका थी इन दोनों को आपस में दोबारा मिलाने की, नरमपंथी और गर्मपंथी को। अब इसमें ये और इम्पोर्टेंट है कि कांग्रेस का मुस्लिम लीग में विलय हो गया था। ठीक है, मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों आपस में मिल गए थे, मतलब मुस्लिम लीग का कांग्रेस में विलय हो गया, विलय हो गया था। अब इस अधिवेशन में ये और इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मुस्लिम लीग का कांग्रेस में विलय हो गया था 1916 के लखनऊ अधिवेशन में। अब इसमें किसकी भूमिका थी? यहाँ ये गलत लिख रहा है, इसमें भूमिका थी जिन्ना और तिलक की। ठीक है, जिन्ना और तिलक के प्रयासों से मुस्लिम लीग का कांग्रेस में विलय हो गया था। अब इसके बाद देखिए तिलक ने इसी अधिवेशन में, लखनऊ अधिवेशन में नारा दिया था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूंगा। ये कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में तिलक ने नारा दिया था। ठीक है, तो ये किस अधिवेशन में नारा दिया था तिलक ने, ये भी पूछ लेते हैं exam में। अब इसके बाद देखिए 1924 का बेलगांव अधिवेशन क्यों इंपॉर्टेंट था? क्योंकि इसमें गांधी जी अध्यक्ष थे। लम बेगा लाज, बा से याद कर रहे थे बेलगांव और गा से हम गांधी जी को याद कर रहे थे। ठीक है, तो अध्यक्ष इसमें गांधी जी थे, लेकिन आपको लग रहा होगा कि गांधी जी इसी अधिवेशन में शामिल हुए थे। और 1915 में गांधी जी अफ्रीका से, साउथ अफ्रीका से भारत आए थे। तो आपको लग रहा होगा गांधी जी 1915 में भारत आने के बाद इसके बाद ही कांग्रेस के किसी अधिवेशन में शामिल हुए होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। गांधी जी वहां जाने के बाद बीच बीच में आते जाते रहे थे। तो 1901 के अधिवेशन में गांधी जी एक बार शामिल हो गए थे। तो गांधी जी सबसे पहले कांग्रेस के 1901 के अधिवेशन में शामिल हो गए थे, ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, तो अध्यक्ष किसमें थे गांधी जी? 1924 के बेलगांव अधिवेशन में, और सबसे पहले शामिल हो चुके थे 1901 के अधिवेशन में। आगे देखते हैं 1929 का लाहौर अधिवेशन भी काफ़ी ऐतिहासिक अधिवेशन है। क्यों ऐतिहासिक है इसको हम देख लेते हैं। देखिए इसमें जवाहरलाल नेहरू अध्यक्ष थे कांग्रेस के। हम इसको याद कैसे कर रहे थे? लाज, लास्ट में वर्ड था बगो गदा सुरा लंबेगा लाज। ला से लाहौर अधिवेशन और जा से जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, अब देखिए इसके बारे में हम देख लेते हैं। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को रात 12 बजे जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के तट पर काफी अधिक जनसमूह के मध्य तिरंगा झंडा को फहराया। ये इसमें इंपॉर्टेंट घटना घटी थी। इसके बाद 26 जनवरी 1930 को प्रथम स्वाधीनता दिवस मनाने का निश्चय लिया गया। स्वाधीनता दिवस 26 जनवरी 1930 को मनाया गया था और इसके आगे 26 जनवरी के दिन ही प्रत्येक वर्ष स्वाधीनता दिवस मनाने मनाए जाने लगा। तो ये ट्रिक हमने देख ली थी। अब हम एक छोटा सा टेस्ट लगा लेते हैं। टेस्ट को स्टार्ट करते हैं हम। पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी तो वो किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने। आगे क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का वर्ष था, तो इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ पिचासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश्य था, तो देखिए मैंने वीडियो में नहीं बताया, ये कांग्रेस से रिलेटेड भी नहीं है, तो फिर भी हम इसका आंसर देख लेते हैं। 1927 की जो बटलर कमेटी थी, इसका उद्देश्य भारतीय सरकार एवं देसी रियासतों के बीच संबंध सुधारना था। ठीक है, तो इसका आंसर ऑप्शन डी है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? मुंबई में हुआ था। मैंने आपको बताया था क्रम याद करना है, पहले चार अधिवेशनों को याद करने का कि कहाँ कहाँ हुए थे, बंबई, कलकत्ता, मद्रास, इलाहाबाद। तो पहला मुंबई में हुआ था या बम्बई में। आगे देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है, डब्ल्यू सी बनर्जी मतलब। किसने कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? कांग्रेस की स्थापना, ये गलत लिखा है यहाँ पर, कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन, मैंने बताया था अभी आपको। किसने कांग्रेस को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधि बताते हुए उसका मजाक उड़ाया? तो कांग्रेस की स्थापना के समय वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन। तो लॉर्ड डफरिन ने ही मजाक उड़ाया था सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधि बताते हुए कांग्रेस को, तो लॉर्ड डफरिन ने यह मजाक उड़ाया था। ठीक है, आगे देखते हैं, <clears throat> निम्न में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने अभिव्यक्त किया था कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूंगा? मैंने अभी बताया था 1916 का लखनऊ अधिवेशन था वो, तो ऑप्शन डी ठीक हो जाएगा। 1916 का लखनऊ अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने ऐसा कहा था कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूंगा। आगे देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष था, तो वो था जॉर्ज यूले, जो चौथे अधिवेशन में अध्यक्ष रहे थे जॉर्ज यूले। बम्बई, कलकत्ता, मद्रास, इलाहाबाद, तो इलाहाबाद में यह अधिवेशन हुआ था जॉर्ज यूले वाला। आगे देखते हैं, किसने कहा था कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था ना ही उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था?
तो मैंने आपको बताया था अभी डिटेल में बताते हुए कि सर सैयद अहमद खान ऐसे व्यक्ति थे जो कांग्रेस से कभी भी संबद्ध नहीं रहे। तो इन्होंने ही कांग्रेस के बारे में ऐसा कहा था, ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है। इन्होंने ही कांग्रेस के बारे में ऐसा कहा था कि कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था और ना ही उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था। तो वो थे सर सैयद अहमद खान। इनके बारे में ये भी याद रखना है आपको कि ये कांग्रेस से कभी भी संबद्ध नहीं रहे, कांग्रेस में कभी भी शामिल नहीं रहे। आगे देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे, जो तीसरे अधिवेशन में अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी, वही सर्वप्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे कांग्रेस के। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे एक असैनिक सेवक, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया? तो बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था पहले अधिवेशन में, और ये हुआ कहाँ था? बम्बई में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह में महासचिव कौन था? तो जिसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी ए ओ ह्यूम, वही महासचिव थे उन्नीस सौ पिचासी में। आंसर ए बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना अधिवेशन में उस तक उपस्थित नहीं थे? तो मैंने आपको बताया था कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी कहीं और बिजी थे, इंडियन एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस के एक सम्मेलन में बिजी थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी, इस वजह से ये कांग्रेस के पहले अधिवेशन में शामिल नहीं हो पाए थे। ठीक है, तो ये आंसर याद करना है आपको, याद रखना है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। आगे देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। हम याद कर रहे थे वन टू से, ठीक है, वन टू से हम याद कर रहे थे, इसमें एन से हो गया था नौरोजी, और बी ए से बनर्जी, टी से तैयब जी और यू से यूले। आगे देखते हैं, महात्मा गांधी के साथ निम्न मुसलमानों में से किसने बाल गंगाधर तिलक की अर्थी उठाई थी? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए। ये फालतू का क्वेश्चन है, ऐसा इस इतने ज़्यादा फैक्चुअल क्वेश्चन नहीं पूछा जाना चाहिए किसी एग्जाम में, फिर भी इसका आंसर बता देता हूँ मैं, शौकत अली इसका आंसर है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से कभी संबद्ध नहीं रहे? तो मैंने आपको बताया था सर सैयद अहमद खान। सर सैयद अहमद खान कांग्रेस से कभी भी संबद्ध नहीं रहे। आगे देखते हैं, अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। तो प्रथम महिला अध्यक्ष थी कांग्रेस की एनी बेसेंट, 1917 में बनी थी कलकत्ता के अधिवेशन में। ठीक है, कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी, तो भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजिनी नायडू, 1925 में बनी थी। यह अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था एनी बेसेंट वाला। सरोजिनी नायडू वाला अधिवेशन हुआ था वो हुआ था कानपुर में। फिर उसके बाद दोबारा कलकत्ता में हुआ था 1933 में, जिसमें कि अध्यक्ष थी नलिनी सेन गुप्ता। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी वीडियो। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू. और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आने वाली सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहेंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.